हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि restructuring Scheme किसे कहते हैं। कभी जो एसएमई की जो अकाउंट्स होते हैं, कई बार वो स्ट्रेस में चले जाते हैं। किसी प्रॉब्लम की वजह से वो लोग इंटरेस्ट पे नहीं कर पाते, या किसी तरह की कोई उनका ऑर्डर कैंसिल हो जाए, या इसकी कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है और आपकी cash credit या term loan की कोई इसके term loan चल रहे होते हैं बैंक से, तो आपको अपने term loan और cash credit को रिस्ट्रक्चर कराना होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि, कि restructuring Scheme क्या है और आप उसको किस तरीके से वो बेनिफिट करती है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि restructuring कहाँ ज़रूरत पड़ती है। Restructuring की ज़रूरत पड़ती है अगर यदि आपकी यूनिट आपको लगता है कि फाइनेंशियली viable है, अगर इसको थोड़ा बहुत भी सपोर्ट और मिल जाए तो आपकी यूनिट चल निकलेगी। यानी कि अगर ऐसे बैंकर भी अगर मैं अब किसी यूनिट को देखूंगा और मुझे लगेगा कि अगर ये बैंक का थोड़ा बहुत सपोर्ट से अगर ये यूनिट चल चल सकती है तो उस यूनिट को बैंक ज़रूर सपोर्ट करेगा। अगर आपकी कोई यूनिट है जो फाइनेंशियली viable है तो, अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ फाइनेंशियली viable नहीं है तो उसके पीछे restructuring करने का भी कोई यूज़ नहीं है। अब आइए हम बात कर लेते हैं कि आप अगर यदि ऐसे बैंकर अगर यदि आप किस नहीं ऐसा अगर यदि आप अपनी यूनिट की अगर कोई प्रपोजल आप बैंकर के पास लेके जाएंगे तो क्या करेंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि आप जब भी जाएं बैंक में अपने प्रपोजल को लेके तो उनसे सबसे पहले बोलिए कि वो आपकी यूनिट का इंस्पेक्शन करके आए। होता क्या है, इंस्पेक्शन एक ऐसी चीज़ है, इंस्पेक्शन करने के बाद भी बाद ही कोई बैंकर कंफर्ट में आता है कि हाँ ये यूनिट चल सकती है, मैंने इस यूनिट को देखा है, इस यूनिट की कैपेसिटी इतनी है, इतने लोग काम करते हैं, लोगों का बिहेवियर ऐसा है, और यानी कि और भी पचास तरह की बातें पता चलती है एक बार यूनिट इंस्पेक्शन करने का। तो कभी भी आप restructuring का प्रपोजल लेके जाएं तो बैंकर या ब्रांच मैनेजर को बोलिए कि कम से कम वो एक बार आपकी यूनिट विजिट करें। दूसरा, कई बार होता है कि आप जाते हैं, कोई आपसे मना कर देता है, तो बातचीत आप हमेशा करते रहिए ब्रांच मैनेजर से या ब्रांच ऑफिशियल से, आरबीओ लेवल पर एजीएम से, डीजीएम से। होता क्या है कि हम बातचीत करके अपनी बात को रख सकें, तो बातचीत हमेशा कंटिन्यू रखनी चाहिए आपको, जिससे कि आपका काम निकलने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाए। और जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जब भी आप restructuring का प्रपोजल लेके जाएंगे, एक बैंकर किसी भी stress unit में सोच, उसको लगता है कहीं इसमें कोई फ्रॉड तो नहीं है। बैंकर आपसे डायरेक्टली नहीं बोलेगा कि आपकी यूनिट में किसी तरह का फ्रॉड है, लेकिन ये चीज़ आपको उसको कंफर्ट देना है कि आपकी यूनिट जेन्युइन और सही कारणों की वजह से आज स्ट्रेस में है, ना कि कोई फ्रॉड या किसी तरह की गलत गतिविधियां उसमें हुई है। आप अगर यदि ये इंस्पेक्शन और फ्रॉड के ये दो चीज़ों में अगर आप बैंकर को कन्विंस करवा पाए तो आपकी यूनिट के 99% चांसेस हैं कि वह restructuring के लिए आपका प्रपोजल जाएगा और सैंक्शन होके आ जाएगा।
दूसरा, आप जब restructuring के लिए जाएंगे तब आपका अकाउंट एनपीए नहीं होना चाहिए, यानी आपका अकाउंट stress में है। Stress में है यानी कि हाँ उसमें कुछ प्रॉब्लम चल रही है, लेकिन अगर यदि आपका अकाउंट एनपीए नहीं हुआ है तभी आप restructuring Scheme के लिए एलिजिबल रहेंगे। एनपीए अकाउंट restructuring Scheme के लिए एलिजिबल नहीं है। जब भी आप अपना अकाउंट restructuring के लिए bank के पास लेके जाएंगे, bank आपके अकाउंटों को चार पार्ट में डिवाइड कर देगा, F I T L, W C T L, cash credit limit और term loan. आइए हम एक एग्जांपल देके मैं आपको समझाता हूँ कि ये किस तरीके से होगा। मान के चलिए एबीसी लिमिटेड एक फर्म है जिसका cash credit लिमिट चल रही है एक करोड़ की और term loan चल रहा है पच्चीस लाख का, और प्रेजेंट आउटस्टैंडिंग सीसी लिमिट में है एक सौ तीन लाख और term loan में अठारह लाख, जिसके अंदर से जो अनपेड इंटरेस्ट है, जो इंटरेस्ट पे नहीं किया है, चार लाख का तो cash credit का पे नहीं किया और एक लाख का term loan का पे नहीं किया, और term loan की दो एक इंस्टॉलमेंट दो लाख की भी पे नहीं करी है। तो आइए अब देखते हैं हम कि स्टेट bank इन वा, इन वाले चीज़ों को किस किस पार्ट में डिवाइड करेगा। यहाँ पर दो पार्ट है, एक है अनपेड इंटरेस्ट, अनपेड इंस्टॉलमेंट और जो आपकी लिमिट है। अब आइए देखिए fund way funded interest term loan, F I T L क्या होता है। एफ I T L का मतलब यह है जो भी आपका अनपेड इंटरेस्ट है, अनएम्प्लॉयड इंटरेस्ट है, उसको सिस्टम कर्व आउट कर लेगा आपके उससे लिमिट से। जैसे कि तीन लाख रुपए तो cash credit लिमिट से कर्व आउट कर ली और वन लाख रुपए term loan से, तो टोटल चार लाख। यानी कि bank एक नया अकाउंट खोलेगा एफ I T L का, उसमें चार लाख की आउटस्टैंडिंग सीधी की सीधी ट्रांसफ़र कर देगा। एफ I T L है वो मैक्सिमम तीन साल में आपको रीपेमेंट करना होता है, जिसके अंदर बारह महीने का आपका मॉरेटोरियम पीरियड होता है, मतलब दो साल, एक साल के बाद आपको दो साल के अंदर एफ I T L को पेमेंट करना है। अब आते हैं W C T L. W C T L working capital term loan. W C T L होता है क्या है, जैसे आपकी cash credit लिमिट चल रही है एक करोड़ की, अब आपका जो स्टॉक है, आपका स्टॉक अगर कम हुआ तो ऑब्वियसली बात है आपकी ड्राइंग पावर कम आ जाएगी। जैसे कि एबीसी लिमिटेड में जो स्टॉक स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली उसकी ड्राइंग पावर सिर्फ अस्सी लाख आ रही है, मतलब बीस लाख का उसका शॉर्टफॉल है सीधा सीधा। एक तो ये वाली चीज़ हो जाती आती है डब्ल्यू सी टी एल में। दूसरी आती है term loan instalment ड्यू, जो पच्चीस लाख का term loan था उसके अंदर एक इंस्टॉलमेंट दो लाख की नहीं गई थी, वो आपका ड्यू है। तो सिस्टम क्या करेगा, जो bank क्या करेगा, आपका जो शॉर्टफॉल है वर्किंग कैपिटल का बीस लाख और दो लाख जो आपने term loan का इंस्टॉलमेंट दी थी नहीं दिया, उसके लिए एक नया अकाउंट खुलेगा डब्ल्यू सी टी एल, और उसमें ये आपकी आउटस्टैंडिंग ट्रांसफ़र हो जाएगी बाईस लाख की।
जो डब्ल्यू सी टी एल है वो मैक्सिमम सात साल में रीपेमेंट करना होता है, जिसमें जो आप मैक्सिमम बारह महीने का मॉरेटोरियम आप ले सकते हैं। अब जो न्यू cash credit लिमिट है वो आपकी अस्सी लाख है, क्योंकि आपके पास जो स्टॉक है उससे ड्राइंग पावर सिर्फ आपकी अस्सी लाख की बन रही है, इसलिए अब आपकी cash credit लिमिट अस्सी लाख की हो गई और जो बीस लाख की जो आउटस्टैंडिंग थी वो डब्ल्यू सी टी एल में ट्रांसफ़र हो गया। अब जब आप restructuring में जाते हैं तो कुछ और भी बेनिफिट या कुछ रिलैक्सेशंस आपको मिलते हैं, जैसे कि बैंक चाहता है, बैंक अगर यदि बैंक को ज़रूरत महसूस होती है तो वो होल्डिंग ऑन ऑपरेशन आपके अकाउंट पे लगा देता है। होल्डिंग ऑन ऑपरेशन में ये होता है कि आपके अकाउंट में जितना क्रेडिट आएगा आप उसका उतना डेबिट कर सकते हैं, यानी कि आपको सिस्टम जो इंटरेस्ट या कुछ और जो भी एडजस्टमेंट होता है वो आपके अकाउंट में नहीं होगा। आपने अगर दो लाख रुपए डिपॉजिट करे अपने अकाउंट में तो दो लाख रुपए आप निकाल सकते हैं। तो इससे क्या रहता है कि आपका ऑपरेशन जो बिजनेस ऑपरेशन है वो चलता रहता है, वो किसी तरीके से इफेक्ट नहीं होता। जो स्टॉक मार्जिन है वो पंद्रह परसेंट का हो जाता है, पंद्रह परसेंट का स्टॉक मार्जिन हो जाता है, मतलब आपकी डीपी का जो कैलकुलेशन होता है स्टॉक एंड रिसीवेबल वो पंद्रह परसेंट पे होता है। आप पर किसी भी तरह का पेनल इंटरेस्ट नहीं लगाया जाता। दूसरा, अगर यदि आपका term loan चल रहा है और आप अगर एक साल या तक उसका रीपेमेंट नहीं कर पाते हैं तो उसका रिफेसमेंट भी बैंक कर सकता है कि उसको एक साल आपका टेन्योर बढ़ा दिया जाए और एक साल तक आपको मॉरेटोरियम पीरियड एक्सटेंड कर दिया जाए term loan में। और जो non fund based limit pricing है, जो बैंक लेटर ऑफ क्रेडिट या बैंक गारंटी आप कुछ भी ले रहे हैं तो उस पर आपको 25 परसेंट कंसेशन कार्ड रेट पर बैंक देता है। फ्रेंड्स, मैं इसमें कोशिश करी थी मैंने कि मैं मैक्सिमम चीज़ें कवर कर पाऊँ, क्योंकि restructuring अपने आप में एक बहुत फास्ट टॉपिक है। मैंने कहा कि आउटलाइन मैं आपको इसमें दे सकूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि restructuring क्या होती है और आप उसको किस तरीके से आपको बेनिफिट कर सकती है। अगर आपको कोई डाउट हो, कोई क्लैरिटी चाहते हो, प्लीज़ मुझे कमेंट्स करिए। और मेरा अगर यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा प्लीज़ व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़रूर शेयर करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। Thank you friends.